जय श्री राधे राधे, हर हर महादेव। मित्रों, आप देख रहे हैं Star bhajan kirtan और मैं हूं पंडित pramod_shukla। मित्रों, आज मैं बहुत प्यारी सी जानकारी आप सबके साथ में शेयर करने जा रहा हूं। हस्तरेखा शास्त्र में व्यक्ति के भाग्य, धन, नौकरी, व्यवसाय, परिवार और उस व्यक्ति के भविष्य के बारे की जानकारी प्राप्त होती है। मित्रों, हस्तरेखा शास्त्र के अनुसार हथेली पर भाग्य रेखा का बहुत ही महत्व माना गया है। भाग्य रेखा उसकी बनावट से यह पता चलता है कि यह व्यक्ति कितना भाग्यशाली है और इसके भाग्य में क्या-क्या लिखा है। मित्रों, हथेली में हर रेखा कोई न कोई संकेत किया करती है। ऐसे में भाग्य का एक स्थान है शनि पर्वत। शनि पर्वत को भाग्य का स्थान मानते हैं। हथेली में मणिबंध यानी कि जिस स्थान से हथेली की शुरुआत होती है वहां से चलकर जो रेखा इस स्थान तक पहुंचती है उसे भाग्य रेखा कहते हैं। यानी शनि पर्वत तक जो पहुंचती है उसको भाग्य रेखा कहते हैं। मित्रों, जिस किसी व्यक्ति की हथेली में कलाई के पास से कोई एक सीधी रेखा चलकर शनि पर्वत पर आकर अगर मिलती है तो वह व्यक्ति बहुत ही भाग्यशाली होता है। ऐसा व्यक्ति बहुत ही महत्वाकांक्षी होता है। वो जिस लक्ष्य को देखता है और जिस लक्ष्य को वो केंद्रित करता है उसको पा लेता है। ऐसा भाग्य होता है उस व्यक्ति का। मित्रों, यदि भाग्य रेखा कटी हुई होती है तो व्यक्ति को संघर्ष से, कष्टों से सामना करना पड़ सकता है। भाग्य रेखा लंबी होकर मध्यमा के किसी पोर तक यदि पहुंच जाती है तो मेहनत करने के बावजूद भी सफलता बहुत देर से मिलती है। मित्रों, अंगूठे के नीचे जीवन रेखा से घिरा होता है वो होता है शुक्र पर्वत। उसे हम शुक्र पर्वत के नाम से जानते हैं। इस स्थान से कोई रेखा निकलकर यदि शनि पर्वत पर पहुंचती है तो विवाह के बाद भाग्य का सहयोग आपका उज्जवल हो जाता है, भाग्य बदलने लगता है। ऐसा व्यक्ति किसी कला के जरिए कोई न कोई प्रगति को पाता है, कहीं ना कहीं उसको मान सम्मान मिलता रहता है। मित्रों, हथेली के बीच में मस्तिष्क रेखा से निकलकर शनि पर्वत तक जो रेखा पहुंचती है उसको बहुत उत्तम मानते हैं। हस्तरेखा विज्ञान के अनुसार ऐसा व्यक्ति सामान्य परिवार में जन्म लेकर भी कोई न कोई सफलता प्राप्त करता है, उन्नति को प्राप्त करता है, व्यवसाय में उन्नति करता है। अगर उसकी नौकरी लगती है तो उसके जरिए से वो मान सम्मान पाते हुए धन दौलत को प्राप्त करता है। मित्रों, ये छोटी सी जानकारी अगर आपको पसंद आई हुई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप सभी सुखी रहें, आपके परिवार में सुख और शांति बनी रहे। जय श्री राधे राधे, हर हर महादेव।